यूट्यूब चैनल हरिकेश कापड़ो पर सबका स्वागत है भाई। आज आप लाए हैं SCERT की कक्षा दो विषय हिंदी पाठ नौ, भोलू की भूल। तो भाई चुन्नू मुन्नू बटले हो जो सारे। भोलू एक कौवा था और उसने के भूल करी जो नकल करा यहाँ पे असली काम की नकल करा तो ठीक से, और जे बेकार कामा की नकल करा तो हांसी भी होएगी और वो माड़ा ही हो ऐसे भाई। बड़को अच्छे काम की नकल करनी चाहिए, अच्छे काम की रीस करनी चाहिए। देखो भाई, एक हरा भरा बाग था।
एक हरा भरा बाग था।
बच्चे प्रतिदिन बाग में खेलने जाते थे।
बच्चे प्रतिदिन बाग में खेलने जाते थे।
वहां दिखने वाले पशु पक्षियों को
वहां दिखने वाले पशु पक्षियों को
वे प्यार से किसी न किसी नाम से पुकारते थे।
वे प्यार से किसी न किसी नाम से पुकारते थे।
एक दिन अचानक बच्चों की नजर
एक दिन अचानक बच्चों की नजर
एक मोर पर पड़ी,
एक मोर पर पड़ी
जो अपने पंख फैलाकर नाच रहा था।
जो अपने पंख फैलाकर नाच रहा था।
नाचते हुए उसका एक पंख
नाचते हुए उसका एक पंख
टूट कर गिर गया।
टूट कर गिर गया।
पास ही पेड़ पर एक कौवा बैठा था,
पास ही पेड़ पर एक कौवा बैठा था,
जिसे बच्चे भोलू कहकर बुलाते थे।
जिसे बच्चे भोलू कहकर बुलाते थे।
भोलू को मोर का नाच बहुत अच्छा लगा।
भोलू को मोर का नाच बहुत अच्छा लगा।
मोर नाचकर वहां से चला गया।
मोर नाचकर वहां से चला गया।
भोलू पेड़ से नीचे आया।
भोलू पेड़ से नीचे आया।
उसने मोर का पंख उठा लिया।
उसने मोर का पंख उठा लिया।
रंग बिरंगे पंख पर
रंग बिरंगे पंख पर
एक छोटा सा चांद भी था।
एक छोटा सा चांद भी था।
मोर का पंख लगाकर
मोर का पंख लगाकर
भोलू सोचने लगा।
भोलू सोचने लगा।
आहा, मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ।
आहा, मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ।
मैं तो मोर बन गया।
मैं तो मोर बन गया।
वह गाने व नाचने लगा।
वह गाने व नाचने लगा।
कोई कहे ना मुझको कोआ।
कोई कहे ना मुझको कोआ।
मैं हूँ मोर, मैं हूँ मोर।
मैं हूँ मोर, मैं हूँ मोर।
तो प्यारे बालकों भाई, इसमें आपने देखा एक कोआ पेड़ पे बैठा था और मोर नाचे था। मोर चंदे गेड़ दिया करे है नाचदे होने वह चंदे उसकी पंख सी। तो भोलू जो कौवा था ने वो नीचे आया और उसने वह चंदे अपने पूंछ में ला लिए और नु बोलिया मैं तो मोर बन गया, मोर बन गया, मने कोआ ना कहियो, कोआ ना कहियो।
सर वो सच्ची में मोर बन गया था।
और पंख ला लिए उसने और वो तो बुकान लग गया। असली मोर तो के बना था, बस उसने तो अपना मन बलाना था। नु बोलिया मैं तो मोर बन गया, मैं कौवा नहीं बे, मने कौवा नहीं कह देगा कोई, पीट दूंगा था हमने। भाई बालको देखो उसने नकल करी मोर की और आगे के बने उसका गल्ला रह देखियो रह। भोलू घूमने निकला।
भोलू घूमने निकला।
उसके साथी कौन ने
उसके साथी कौन ने
उसे बुलाया।
उसे बुलाया।
पर वह उनके पास नहीं गया।
पर वह उनके पास नहीं गया।
और बोला, मैं कौवा नहीं हूँ, मैं मोर हूँ।
और बोला, मैं कौवा नहीं हूँ, मैं मोर हूँ।
यह सुनकर सभी कौवे
यह सुनकर सभी कौवे
उस पर हंसने लगे।
उस पर हंसने लगे। हा हा।
फिर भोलू मोरों के पास पहुंचा।
फिर भोलू मोरों के पास पहुंचा।
मोर उसे देखकर बोले,
मोर उसे देखकर बोले,
मोर नहीं तुम कौए हो।
मोर नहीं तुम कौए हो।
यहाँ से जाओ, यहाँ से जाओ,
यहाँ से जाओ, यहाँ से जाओ।
भोलू ने पंख दिखाते हुए कहा,
भोलू ने पंख दिखाते हुए कहा,
मैं मोर हूँ।
मैं मोर हूँ।
उसकी बात सुनकर मोर हंस पड़े।
उसकी बात सुनकर मोर हंस पड़े।
मोरों ने उसे चोंच मारकर भगा दिया।
मोरों ने उसे चोंच मारकर भगा दिया।
भोलू बहुत दुखी हुआ।
भोलू बहुत दुखी हुआ।
वह अपने मित्रों के पास गया।
वह अपने मित्रों के पास गया।
उन्होंने भी उसे चोंच मारकर भगा दिया।
उन्होंने भी उसे चोंच मारकर भगा दिया।
हारकर भोलू ने पंख
हारकर भोलू ने पंख
निकाल कर फेंक दिया।
निकाल कर फेंक दिया।
फिर वह कौओं से बोला,
फिर वह कौओं से बोला,
मुझे माफ कर दो,
मुझे माफ कर दो,
मैं मोर नहीं हूँ,
मैं मोर नहीं हूँ,
मैं तो तुम्हारा मित्र कौआ हूँ।
मैं तो तुम्हारा मित्र कौवा हूँ।
सब कौओं ने कहा,
सबको ने कहा,
फिर कभी अपने साथियों को
फिर कभी अपने साथियों को
छोड़कर मत जाना।
छोड़कर मत जाना।
तो भाई प्यारे चुन्नू मुन्नुओं, देखो कौवा था और उसने पंख ला लिया मोर का, अपना आप ने मोरे समझने लग गया। भाई आपे तो अपना आप में भगवान का दिया ओड़ा रूप सा, चाहे आपे किसे काले हों, बूंडे हों, सुतरे हों, लंबे मोटे तगड़े छोटे कैसे भी हों, चापे अपना रूप तो अपना ही हुआ है। और उसने मोर बनने की सोच ली, वो ना तो मोर रहा और ना कुछ भी नहीं रहा।
कौवा।
मोरा ने भी चूंच मारी बजा दिया, नु बोलिया तो मोर कोई नहीं। और कोआ दो रह गया, नु बोले रे तू मारा भाई है, मारा डब्बी है, तू मैंजे। नु बोले ना मैं तो मोर बनूंगा, मोर बनूंगा। ऐसा मोर बनाया उसका तो भाई ना तो नूने का रहा और ना नूने का। कुआ और जेरा धन्नू का से होगी उसका, धन्नू का से तो मुसीबत आएगी। आखिरी में उसने तो पंख काट के और दूर फेंक दिया। नु बोला रहा है मैं तारा ही भाई कोआ ही ठीक सो रहा है भाई, मैं तो मुश्किल में फंस गया था। तो प्यारे बालकों, अपने नकल करनी चाहिए अच्छे काम की, अच्छी रीस करनी चाहिए, बुंडे काम की रीस नहीं करनी चाहिए। अपने इसे काम करने चाहिए दूसरे के देख कर जो अच्छे काम है। समझ में आई बात?
हाँ जी।
पूरा जोर ला दिया था हमने भी, नु ठाडू ठाडू बोलण में सारे तेज बोल रहे थे भाई।
ये
तो भाई बालको आगे देखेंगे इसका अभ्यास। आइए शब्दों के अर्थ जाने।
आइए शब्दों के अर्थ जाने।
प्रतिदिन का अर्थ क्या होता है भाई?
हर रोज।
रोज रोज कोई बात हो है तो उसने कहा करा है प्रतिदिन। बाग का अर्थ क्या होता है रे?
बगीचा।
बगीचा, उद्यान। और कोशिश मैंने क्या होता है भाई?
प्रयत्न।
प्रयत्न। और बहुत का मतलब क्या होता है? बहुत अधिक।
अधिक।
पाठ से है भाई, भोलू को किसका पंख मिला?
भोलू को मोर का पंख मिला।
भोलू को मोर का पंख मिला था। भोलू ने पंख का क्या किया?
भोलू ने मोर का पंख उठाया और अपने पंखों में मिला लिया।
अपना पुंजड़ में मिला लिया, नहीं मिला मैं तो मोर बन गया। आगे देखो भाई, भोलू नाचते हुए क्यों गाने लगा?
क्योंकि वह सोच रहा था कि मैं मोर बन गया हूँ और कितना अच्छा लग रहा हूँ।
अपना अपना मोर बना कर सुंदर समझन लग गया वो और गान लग गया और नाचन लग गया, ताड़ी बजा के ले। कोए भोलू से किस कारण नाराज थे?
क्योंकि वह कौवा बनकर नहीं रहना चाहता था।
कोआ बनकर रहना नहीं चाहो था तो कोए तो नाराज होएंगे भाई। मैंने बोले भाईचारा तो यू दूर क्यों पाटा है मरता न्यारा। आगे देखो भाई, किसने किससे माफी मांगी?
भोलू ने अपने मित्र कौवों से माफी मांगी।
भोलू ने आखिरी में अपने डबिया ते माफी मांगी, नहीं बोला भाई मैंने माफ कर दो, मैं तो कोआ हूँ, मोर कोई नहीं। आपकी बात है प्यारे चुन्नू मुन्नू, आगे आपने मोर के पंख पर कौन कौन से रंग देखे हैं?
मैंने हरे, नारंगी, थोड़ा चमकता हुआ भी देखे हैं रंग।
थोड़ा सा चमकता हुआ नारंगी और हरा रंग देखा है। आपको कौन सा पक्षी सबसे अच्छा लगता है और क्यों?
मुझे सबसे अच्छा पक्षी मोर लगता है क्योंकि वह हमारा राष्ट्रीय पक्षी है।
हमारा राष्ट्रीय पक्षी है भाई मोर, तो हमारे राष्ट्र का प्रतीक है। 31 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को अपना राष्ट्रीय पक्षी बना था भाई वो। यदि आपको मोर का पंख मिल जाए तो आप उसका क्या करेंगे?
यदि मुझे मोर का पंख मिल जाए तो मैं उसे दीवार पर चिपका दूंगी ताकि दीवार सुंदर लगे।
दीवार पर चिपका देंगे ताकि दीवार बढ़िया लागे, दिखण में सुथरा लागे। सही शब्द चुनकर खाली स्थान में लिखें। एक तो शब्द है भाई कोआ, अगला है चोंच, अगला शब्द है बाग, आगे है चांद और आखिरी शब्द दे रखा है दुखी। तो पांच वाक्य हैं, पांच खाली स्थान हो गए और पांचों शब्द इनमें फिट करने हैं अपन। वाक्य बढ़िया बने, सुथरा बने। देखो, एक हरा भरा खालिस्तान था,
बाग,
बाग था। पास ही पेड़ पर खालिस्तान बैठा था,
कौवा,
पास ही पेड़ पर कौवा बैठा था। रंग बिरंगे पंख पर एक छोटा सा खालिस्तान भी था, चांद भी था।
चांद,
मोरों ने उसे खालिस्तान मारकर भगा दिया, चोंच मारकर भगा दिया।
चोंच,
कौवा बहुत खालिस्तान हुआ, दुखी हुआ।
दुखी।
एक पहेली याद आ गई भाई मेरा, बता दोगे फल?
कोशिश करांगे जी।
कोशिश करोगे? बताओ भाई ले। एक पक्षी ऐसा जिसके सिर पर पैसा।
अ, मोर।
मोर, क्योंकि उसके सिर के ऊपर एक कलगी हुआ है और वो पैसे की तरह गोल गोल सी हुआ है। बहुत बढ़िया उत्तर दिया भाई, तालियां बजाओ। सुने, बोलें और लिखें। पंख,
पंख,
चोंच,
चोंच,
रंग बिरंगे,
रंग बिरंगे,
चांद,
चांद,
हंसना, हंस।
हंसना, हंस।
प्यारे बच्चों, एक तो बिंदु लग रहा है कुछ शब्दों के ऊपर और कुछ शब्दों के ऊपर लग रहा है चंद्र बिंदु। इनको हिंदी में कहते हैं, बिंदु को तो कहते हैं अनुस्वार। क्या कहते हैं?
अनुस्वार।
और चंद्र बिंदु को कहते हैं अनुनासिक। क्या कहते हैं?
अनुनासिक।
अब पंख के ऊपर देखो बिंदु लग रहा है तो ये क्या है? अनुस्वार है। क्या है?
अनुस्वार।
नाक में बोला जाता है ऐसे अनुस्वार को या अनुनासिक वाले शब्दों को पंख।
पंख।
अगर नाक का सहारा नहीं लेंगे तो बोलेंगे इसको पख। क्या बोलेंगे?
पख।
पख नहीं है ये, क्योंकि नाक का सहारा लेना पड़ रहा है तो ये है पंख।
पंख।
चोंच,
चोंच।
दो अनुस्वार आ गया आगे दोनों शब्दों में। रंग बिरंगे,
रंग बिरंगे।
आगे आ गया अनुनासिक, जिसमें पहले तो वर्ण बोला जाता है, बाद में नाक का सहारा लेना पड़ा है। चांद,
चांद,
हंसना,
हंसना।
ये तो है क्रिया हंसना, इसका दिखाइयो एक बारी।
हा, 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 हा।
और एक है अगला हंस।
हंस।
ये एक पक्षी होता है, ऐसा बताते हैं प्यारे बच्चों, ये दूध और पानी को अलग-अलग कर देता है।
अच्छा सर।
हाँ, अगर इसको एक गिलास दूध का पिला दोगे ना पानी मिला के, तो पानी को अलग कर देता है, दूध को अलग कर देता है, ऐसा सुनने में आता है। आगे प्यारे बच्चों देखो लाडुओ भाई, भाषा की बात,
भाषा की बात,
सोचें और
सोचे और
उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखें।
उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखें।
उल्टे अर्थ वाले वो हैं भाई, जुकर ठंडा गर्म, ऊंचा नीचा, आगे पीछे, नजदीक दूर, इस तरह से कुछ शब्द लिखे गए हैं और उनके उल्टे अर्थ बताने हैं। बता दोगे भाई?
हाँ जी, बता पक्का।
न्यू तो इंटेलिजेंट पड़े होता मैं देखांगे भी ले। दुखी का उल्टा बताओ भाई।
सुखी।
यो तो मड़ा लिख रखा था, जहाँ तक नकल मार ली था मैंने को है कि डाला ही कड़ा देखूंगा। अच्छा का उल्टा बताओ भाई।
बुरा।
ऊपर का उल्टा।
नीचे।
दिन का विपरीत शब्द बताओ भाई।
रात।
दिन का विपरीत रात है। उल्टे अर्थ वाले शब्दों को विपरीत शब्द भी कहते हैं। हंसना का विपरीत बताओ।
रोना।
और मित्र का विलोम शब्द बताओ भाई।
दुश्मन।
मित्र का दुश्मन या शत्रु सही रहेगा, बल्कि विलोम शब्द भी इनको ही कहते हैं, उल्टे अर्थ वाले शब्द भी इनको ही कहते हैं और विपरीत शब्द भी इनको ही कहते हैं। एक ही बात के तीन नाम है, विलोम, विपरीत और उल्टे अर्थ वाले शब्द। समझ में आवा है कि जागड़ मारू हूं रे मेरे।
आवा है जी।
अगले पृष्ठ पर चालो भी डांकम डांक हो रहे हो तो हमें तो जमा न्यू सुपर फास्ट गाड़ी ले रहे हो। इन्हें इनके घर पहुंचाएं।
इन्हें इनके घर पहुंचाएं।
भाई पांच शब्द दे रखे हैं और पांचवा के घर दे रखे हैं, कौन सा किस घर में रवा है? तो पहला शब्द है भाई चिड़िया।
चिड़िया।
और चिड़िया भाई न्यू बताओ घर में रहोगी, एक गुफा में, एक घोंसला में, एक झोंपड़ी में, एक पिंजरे में।
सर जी वो तो एक छोटा सा उसमें रहेगी घोंसला में।
छोटा है घोंसला है तो कौन सा होया इसमें?
तीसरा नंबर।
बीच वाला तीसरा। एक है भाई आगे मुर्गी, और मुर्गी क्या में रहोगी भाई?
मुर्गा खाना में।
मुर्गा खाना, मुर्गी खाना। आगे है भाई तोता,
पिंजड़े।
पिंजरे में रहेगा। घोड़ा कहाँ पर रहेगा भाई?
अस्तबल।
अस्तबल बोलिया करे हैं भाई इसमें, घोड़े बांधन का स्थान है अस्तबल में रहोगा वो। तो अस्तबल में घोड़ा हो गया, तोता हो गया पिंजरा में, मुर्गा हो गया मुर्गा घर में, चिड़िया होगी घोंसला में, एक बच गया भाई पशुओं का राजा है जो जंगल का राजा, वो रहोगा गुफा।
गुफा।
गुफा में रहोगा भाई, पत्थर की गुफा सी रही है तो गुफा तो मिला देंगे। कर दोगे मिलान भाई?
हाँ जी।
तो भाई आपने बहुत अच्छा जोटा मारा भाई बालको, अच्छी तरह इनको याद करो। दोबारा कंधे हो तो दोबारा दोहरा दूं एक बारी। चिड़िया रवा है घोंसला में, मुर्गी पाओगी मुर्गी खाना में, तोता रहोगा पिंजरा में, घोड़ा रहोगा अस्तबल में और शेर रहोगा गुफा में।
गुफा में।
तो
सर जी पक्षियों ने तो आजाद छोड़ना चाहिए, ये पिंजड़ा में रखे हैं।
तो भाई पिंजरा में किसी भी पक्षी को नहीं कैद करना चाहिए, ये तो गलत आदत है मनुष्य की। जे अपन कोई जेल में डाल दे अपना जी कौन लग नहीं।
ना
आपे भी आज़ाद रहना चाहा है तो पक्षी भी आज़ाद रहना चाहे हैं, तो पिंजरे के अंदर तो बंद नहीं करना चाहिए भाई किसी भी पशु को, पक्षी को। तो आदमी बहुत बड़ा अन्याय करे है पशु पक्षियों के साथ, जे उन्हें पिंजरा में कैद कर दे है। आपने भी जे कोई स्त्रियां कैद कर कर रखा आपने बुरा लगेगा तो उनको भी बुरा लग गया है। तो भाई प्यारे बच्चों, आपने इस पाठ तक यह शिक्षा मिली अक भाई आपने अच्छे काम की रीस करनी चाहिए, बुरे काम की
नहीं करनी चाहिए।
अच्छे रास्ते पर चलना चाहिए, बुरे रास्ते पर
कभी नहीं चलना चाहिए।
तो वही बालको फिर गेड़ा मारियो, सारा सिलेबस मिलेगा SCERT का पहली तो पांचवीं लग का, और आगे जरूर बैंड दियो। ई बोलो बच्चों, जय हिंद।
जय हिंद।